Welcome to NewsBABA YouTube channel. यहाँ से हम बात करने वाले हैं कि आप अपने आधारकार्ड को बिना मोबाइल नंबर के और बिना फिंगरप्रिंट के कैसे निकाल सकते हैं। जहाँ दोस्तों बहुत से कैंडिडेट परेशान हैं, उनका आधारकार्ड में जो है मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है और ना ही गवर्नमेंट के पास कोई ऐसा यूनिक पोर्टल आया है कि वो फिंगरप्रिंट से आधारकार्ड को निकाल सके। जहाँ दोस्तों आपको बताने वाला हूँ कि आप गवर्नमेंट की वेबसाइट से यानी कि UIDAI की वेबसाइट से आप बिना मोबाइल नंबर और बिना फिंगरप्रिंट के अपने आधारकार्ड को ईजिली कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। जहाँ दोस्तों वही इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लास्ट तक जो देखें, वीडियो को स्किप ना करें। उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं और पहली बार वीडियो पर विजिट किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में घंटी वाले बटन को जरूर दबा ले। जी दोस्तों ये आधारकार्ड की UIDAI government dot in जो है ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको इस पर जाना है। आपको इस पर जाने के बाद आप नीचे जाना है। नीचे आप देख सकते हो यहाँ पर आपको दिया हुआ है डाउनलोड आधारकार्ड, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको इस प्रकार से एक इंटरफेस दिखाई देता है, नई टैब ओपन हो जाती है। ये यहाँ पे नई टैब ओपन हो चुकी है। यहाँ दोस्तों अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर नीचे दिया गया है कि आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना है। यहाँ पे अपना जैसे ही आप आधार नंबर डालते हो तो नीचे आपको दिया हुआ है कि आपको यहाँ पे चेक मार्क्स के लिए बोला है कि I want a mask Aadhaar card. अगर आपको मार्क्स आधारकार्ड अपना डाउनलोड करना है तो आपको ये क्लिक करना है। मार्क्स आधारकार्ड में आपका एक्स एक्स करके आपके आधार नंबर आएगा और लास्ट में आपकी 4 डिजिट आपके आधारकार्ड की आने वाली है। आपको इस पर टिक नहीं करना है क्योंकि अगर आप इस पर टिक करते हो तो आपको इस प्रकार से आधार नंबर शो होगा। अगर आपको पूरा आधार नंबर शो करना है तो आपको इस पर टिक नहीं करना है। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आप ये वाला कैप्चा देख रहे हो, इस वाले कैप्चा को आपको यहाँ पर फिल करना है। जैसे ही आप इस कैप्चा को फिल करते हो तो नीचे एक ऑप्शन दिया हुआ है फेस ऑथेंटिफिकेशन। जी हाँ दोस्तों आपका फेस ऑथेंटिफिकेशन ऑप्शन दिया है। आपको क्या करना है, अगर आपके मोबाइल में, आपके मोबाइल में अगर जो है आपका यानी कि फेस कैमरा है तो आपको इस पर क्लिक करने के बाद आपको आपका यहाँ पे जो है मोबाइल का कैमरा ओपन होगा और आपको जिस कैंडिडेट का आधार नंबर ऊपर डाला है आपने, उस कैंडिडेट का अपने मोबाइल के सामने उसका फेस आपको रख लेना है। सिर्फ आपको 10 सेकंड के लिए ऐसे रखना है और जैसे ही आपका फेस ऑथेंटिफिकेशन हो जाता है तो आपका आधारकार्ड डाउनलोड हो जाता है। आप देख सकते हो ऊपर मैंने आधार नंबर भी डाल दिया और नीचे मैंने कैप्चा भी डाल दिया। अब हम क्लिक करते हैं फेस ऑथेंटिफिकेशन पर। जैसे ही फेस ऑथेंटिफिकेशन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखाई दिए हैं कि आपको फेस इस प्रकार से आपका फेस आना चाहिए। आपको यहाँ पे जैसे ही आप ओके करते हैं तो आपको यहाँ पे जो आपका कैमरा है, कैमरे का आपका यहाँ पे कैमरे को अलाउ करने के लिए मांगेगा UIDAI, तो आपको अलाउ कर देना है। यहाँ दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पे फेस आ जाता है, तो ये मैंने फेस को कैप्चर कर लिया है। अब आगे फेस को कैप्चर करने के बाद नीचे जो है हमारे पास इंस्ट्रक्शन दी गई है, उनको क्लिक करने के बाद डाउनलोड कर लेते हैं। अब हम यहाँ पे वेरीफाई एंड डाउनलोड पर यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हम क्लिक करते हैं तो हमारा आधारकार्ड डाउनलोड हो जाता है। यहाँ दोस्तों ऐसे ही आप अपने आधारकार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। आपका फ़ोन जो है एंड्रॉयड वर्जन होना चाहिए, जो आपका UIDAI की वेबसाइट को यूज़ कैमरे में सपोर्ट करता हो, या फिर आप लैपटॉप पर भी कर सकते हैं। आपके लैपटॉप में फेस कैम का जो सॉफ्टवेयर होना चाहिए उसको आप इंस्टॉल करने के बाद आप जैसे ही यहाँ पे डाउनलोड आधारकार्ड पर क्लिक करते हो तो नीचे आपको तीन ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ। ये यहाँ पे इस प्रकार से आप देख सकते हो, तीन ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। अगर आप लैपटॉप में, डेस्कटॉप पे आप अपने इस आधारकार्ड को यहाँ पे ओपन करते हो तो send OTP, enter a T O T P और फेस ऑथेंटिफिकेशन। आपको फेस ऑथेंटिफिकेशन पर यही प्रोसेस करना है। अगर आप लैपटॉप पे या डेस्कटॉप पर बैठे हो तो आपको ये यूज़ करना है। आपके डेस्कटॉप या लैपटॉप में फेस कैम सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होना चाहिए, आप इजीली अपने आधारकार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में घंटी वाले बटन को ज़रूर दबा ले प्लीज़। जो है मिलता है कोई लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।